द्विघात या वर्ग समीकरण को पूर्ण वर्ग बनाकर हल करना अब तक हमने द्विघात या वर्ग समीकरणों को गुणनखन विधी से हल करना सीखा है यहां हम एक अन्य विधी की चर्चा करेंगे इस विधी में समीकरण को X-A पूरे का वर्ग या X-A पूरे का वर्ग के रूप में परिवर्तित करते हैं ऐसा करने के लिए हमें समीकरण के दोनों पक्षों में कुछ विशेश पदों को जोड़ने की आवशक्ता होती है इन उधारणों में इस विधी का उपयोग किया गया है उधारण 11 वर्ग समीकरण X की घाद 2 धन 6X बराबर 0 को पूर्ण वर्ग विधी से हल कीजी हल X की घाद 2 धन 6X बराबर 0 इससे हम लिख सकते है X की घाद 2 धन 2X गुणा 3 बराबर 0 समीकरण को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए 2X के घुणांक 3 के वर्ग को दोनों पक्षों में जोड़ने पर X की घाद 2 धन 2X गुणा 3 धन 3 की घाद 2 बराबर 3 की घाद 2 हमने दोनों पक्षों में 2X का गुणांक 3 का घाद 2 या 3 का वर्ग को दोनों पक्षों में जोड़ा है यहां पर हमारी सर्वस्वमी का बन रही है जैसे A का घाद 2 धन 2 A B धन B का घाद 2 तो हम इसे लिख सकते हैं X धन 3 का घाद 2 बराबर 9 चुकि हमने सर्वस्वमी का कप्रयोग किया है X का वर्ग धन 2 X A धन A का वर्ग बराबर X धन A का वर्ग के द्वारा हमने इसे प्रयोग किया है या X धन 3 बराबर वर्ग का पक्षानतर करेंगे तो धन रिण वर्ग मूल 9 या X धन 3 बराबर धन रिण वर्ग मूल 9 बराबर वर्ग मूल 3 गुड़ा 3 बराबर हमें 3 प्राप्त होंगा धन चिन लेने पर एक्स धन तीन बराबर धन तीन या एक्स बराबर तीन रिण तीन या एक्स बराबर शोन उसी तरह से रिण चिन लेने पर X धन 3 बराबर रिण 3 या X बराबर रिण 3 धन 3 का पक्षानतर करेंगे तो रिण 3 या X बराबर रिण 6 तो हमारे यहाँ पर X के 2 मान X बराबर 0 या X बराबर रिण 6 होगा अब इसी प्रश्न को कहीं X की घाद 2 धन 6 X बराबर 0 में कहीं हम इसका उभैनिष्ट निकालते हैं तो X और X धन 6 बराबर 0 तो यहाँ पर हमें यह तो X बराबर 0 में प्राप्त होगा यह X बराबर X धन 6 बराबर 0 प्राप्त होगा यह X बराबर 0 यह X बराबर रिण 6 तो हम अताहां कोई भी तरीका उप्योग करे सवाल का हल नहीं बदलेंगा दोनों स्थिति में हमें X का मान 0 और X का मान रिण 6 मिल रहा है यह हम यह कह सकते हैं कि दोनों विधियों में हमें X का मान 0 और X का मान रिण 6 मिल रहा है पहले विधि में हमने समी करण को पूर्ण वर्ग बना के हल किया और दूसरे विधि में हमने समी करण में उभैनिष निकाल कर X का हल X के मान हमने ग्याद किया या इस प्रश्ट का हल होगा.